ये 11 खिलाड़ी जिताएंगे भारत को तीसरा विश्व कप। Final से पहले कप्तान रोहित ने घोषित की प्लेइंग इलेवन। रविवार को ऑस्ट्रेलिया को हरा Team india लेगी 2015 सेमीफाइनल का बदला। नमस्कार दोस्तों, क्रिकेट के एक और न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, कैसे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रोहित विराट ने मिलकर बनाया मास्टर प्लान नरेंद्र मोदी स्टेडियम में किन 11 खिलाड़ियों की होगी एंट्री। Final से पहले कप्तान रोहित ने कौन सी प्लेइंग इलेवन घोषित की, रविवार को ऑस्ट्रेलिया को हरा Team india कैसे लेगी वर्ल्ड कप 2015 का बदला, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले यदि आप भी इस बार Team india को दिल से सपोर्ट कर रहे हैं तो यार वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हो कि वर्ल्ड कप 2023 का अब एक ही मैच बचा है जो कि निर्णायक मैच होने वाला है, यानी कि वर्ष 2023 वर्ल्ड कप का विजेता कौन होगा वो 19 तारीख के मैच को पता चल जाएगा। जी हां दोस्तों, और दोनों फाइनलिस्ट टीमें हमें मिल चुकी हैं। एक तरफ है अपनी Team india, दूसरी तरफ है टीम ऑस्ट्रेलिया। ऐसे में ये मुकाबला काफी ज्यादा कड़ा होने वाला है क्योंकि दोस्तों पहले जो Team india का प्रदर्शन है वो भी लाजवाब है। Team india ने लगातार 10 मुकाबले जीते हैं लीग में और नॉकआउट में न्यूजीलैंड को हराया है। वहीं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने भी जबरदस्त तरीके से कमबैक करते हुए, पहले ऑस्ट्रेलिया दो मैच हार गई थी लगातार, लेकिन उसके बाद वो अपराजय रहे हैं और धमाकेदार तरीके से ऑस्ट्रेलिया ने वापसी की है और अभी हाल ही में साउथ अफ्रीका जैसी मजबूत टीम को सेमीफाइनल में हराकर Final में प्रवेश किया है। तो ऐसे में ये Final मुकाबला है बहुत ही ज्यादा कड़ा होने वाला है, कड़ी टक्कर दोनों की दोनों ही टीमों की ओर से मिलने वाली है। दोस्तों हम आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया का जो Final मैच है वो रविवार को दोपहर दो बजे से खेला जाएगा। वहीं दोस्तों आप लोग तो जानते हो कि ऑस्ट्रेलिया इस बार वर्ल्ड कप में अब काफी मजबूत टीम बनकर उभरी है। तो ऐसे में कप्तान Rohit Sharma ने Virat Kohli के साथ मिलकर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक मास्टर प्लान तैयार किया है और प्लेइंग इलेवन को सेट किया है। जिसके बाद कप्तान Rohit Sharma ने कहा है कि हम नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इन 11 खिलाड़ियों की एंट्री कराएंगे। साथ ही रोहित ने सूर्या या ईशान को लेकर भी एक बड़ा बयान दिया है। तो सबसे पहले अपन ये जानते हैं कि Final मैच में भारत की जो प्लेइंग इलेवन है वो क्या होने वाली है। तो सबसे पहले बात करेंगे ओपनर की। तो ओपनर बिल्कुल कंफर्म है, दो ओपनर Rohit Sharma और शुभमन गिल, ये दोनों ही ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ Final मैच में ओपनिंग करते नजर आएंगे। वही नंबर तीन पर अपने Virat Kohli आएंगे। नंबर चार पर Shreyas Iyer जो कि बहुत ही जबरदस्त तरीके से फॉर्म में चल रहे हैं, जिन्होंने बैक टू बैक दो शतक जड़ दिए हैं और काफी धमाकेदार तरीके से बल्लेबाजी कर रहे हैं। नंबर पांच पर विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर kl rahul जो कि बाद में शानदार फिनिशिंग टच दे रहे हैं। नंबर छह पर दोस्तों सूर्या या ईशान में से किसी एक को मौका मिलने की उम्मीद जताई जा रही थी, लेकिन दोस्तों Rohit Sharma ने कंफर्म कर दिया है कि नंबर छह पर अब सूर्या को ही मौका मिलेगा, क्योंकि सूर्या एक्स फैक्टर तो है ही, साथ ही वो ईशान से ज्यादा अनुभवी है और इसी कारण सूर्या को मौका दिया जा रहा है। वहीं दोस्तों नंबर सात पर रविंद्र जडेजा, इसके बाद जो चार गेंदबाज रहेंगे वो रहेंगे अपने कुलदीप यादव जो कि स्पिनर की भूमिका निभाएंगे, जो कि मुख्य स्पिनर रहने वाले हैं। वहीं दोस्तों तीन तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह, और ये तीनों तेज गेंदबाज हमारी जो तेज गेंदबाजी डिपार्टमेंट रहेगा उसको संभालने का काम करेंगे। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ Final मैच में ये रहने वाली है Team india की प्लेइंग इलेवन और इसी प्लेइंग इलेवन के साथ Team india रविवार को ऑस्ट्रेलिया को हराकर 2015 वर्ल्ड कप सेमीफाइनल का बदला लेगी। वहीं दोस्तों प्लेइंग इलेवन के बाद टॉस को लेकर Virat Kohli और Rohit Sharma ने एक मास्टर प्लान तैयार किया है। सबसे पहले हम आपको बता दें, यदि Team india टॉस जीतेगी तो सबसे पहले बैटिंग करेगी और Virat Kohli ने कहा है कि हमें ऑस्ट्रेलिया के सामने साढ़े तीन सौ से ज्यादा का स्कोर खड़ा करना होगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया बहुत ही ज्यादा मजबूत टीम है। उनके David Warner, Travis Head, Mitchell Marsh, Steven Smith और कई खिलाड़ी मौजूद हैं जो कि किसी भी समय किसी भी मैच का पांसा पलट सकते हैं। तो ऐसे में हमें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ साढ़े तीन सौ से भी ज्यादा का स्कोर खड़ा करना होगा, जिसमें जो अहम भूमिका निभाएंगे उसमें सबसे पहले रहेंगे अपने Rohit Sharma, जो कि पहले 10 ओवर में ही इस अप्रोच से बल्लेबाजी करेंगे कि ऑस्ट्रेलिया की कमर टूट जाएगी। इसके बाद Shubman Gill 100 plus strike rate से बल्लेबाजी करेंगे। Virat Kohli का जो रोल है वो Final में भी वही रहने वाला है, वो केवल जो एक छोर रहेगा ना उसे संभालने का काम करेंगे और टीम को मजबूती प्रदान करेंगे। इसके बाद Shreyas Iyer आते ही छक्कों की बरसात कर देंगे। इसके बाद kl rahul आएंगे तो वो भी शानदार तरीके से बल्लेबाजी करेंगे। अंत में जो Suryakumar Yadav है जो चार पांच ओवर जब बचेंगे लास्ट में तो वो बल्लेबाजी करने आएंगे। तो इस बार सूर्य से उम्मीद जताई जा रही है कि वो Team india को एक शानदार फिनिशिंग टच प्रदान करेंगे। इसके बाद हमारे पास जडेजा भी मौजूद है जो कि अंत में आकर कुछ हाथ आजमा सकते हैं। रोहित विराट ने कहा है कि हम पहले बैटिंग कर कर साढ़े तीन सौ या चार सौ रनों का लक्ष्य देंगे, जो कि एक मजबूत लक्ष्य होगा। और हमारे जो तेज गेंदबाज हैं जिसमें मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज, ये काफी जबरदस्त तरीके से गेंदबाजी कर रहे हैं, तो वो साढ़े तीन सौ या चार सौ इस लक्ष्य को आसानी से बचा पाएंगे। वहीं दोस्तों जैसे ही रोहित विराट ने ये प्लान राहुल द्रविड़ से शेयर किया तो उनकी प्रतिक्रिया भी सकारात्मक थी। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रोहित विराट के प्लान पर आपकी क्या राय है? ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत को कितने रन बनाने चाहिए पहले बैटिंग करते हुए? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय सिया राम।